बेलफास्ट, उत्तरी आयरलेंड में बसा एक मनमोहक शहर जो अपने इतिहास और सभित्या के लिए पूरे विश्व में प्रसिद्ध हैं, यहां की कुल जन संख्या 6 लाग पताई जाती हैं, वैसे तो आयरलेंड की राजधानी डबलिन पर्यटकों के बीच खासी मशूर हैं पर उत्तरी आयरलेंड की राजधानी बेलफास्ट अपने सुन्दर और प्राचीर अमारतों के लिए बहुत मशूर हैं और फ्रेंड्स मैं आपको बता दो के यहां की जो बिल्डिंग्स हैं, इमारते हैं इतनी मशूर है कि हैरी पॉटर सीरीज के निर्माताओं ने काफी सारी शूटिंग इन्ही इमारतों में की हैं और यहां के लोग, यहां के लोगों की आत्मियता बहुत ही प्रसिद्ध हैं, यहां के लोग जब भी आप से मिलेंगे बड़े ही प्रेम पूर वक्त अपनी खुशी जताएंगे इस शहर के लोग बड़े ही अनुसाशित हैं और यहां हर कोई ट्राफिक रूल्स का पालन करता है यहां ट्राफिक रूल्स को बड़े ही गंभीरता से लिया जाता है आपको कोई भी यहां पर ट्राफिक रूल्स तोड़ते हुए नजर नहीं आएगा और अगर यहां गलती से कोई ट्राफिक रूल्स तोड़ भी देता है तो उसका जो पनिश्मेंट होता है वो हाथो हाथ आपको मिल जाता है या फिर आपके घर पहुच जाता है फ्रेंज जितनी खुबसूरत यहां की बसस है उतनी ही खुबसूरत बस स्टॉप भी है और मानना पड़ेगा लोग इतनी अनुसाशित है कि लाइन से बस में चड़ते हैं कोई धक्का मुकी नहीं कोई जमेला नहीं यहां के लोग बाहर खाना खाने के शौकीन है इसलिए आपको यहां पे प्रकार प्रकार के वेंजने कई अलग अलग देशों से आए हुए लोग बनाते हुए बेचते हुए और खाते हुए मिल जाएंगे और इस शहर की सफाई का तो क्या कहना यहां पर कहीं बेबी आपको कूड़ा कचड़ा या गंदगी नजर नहीं आएगी इस शहर में आपको भूर काल और वर्तमान काल का बड़ा ही अनूठा सबावेश देखने को मिलेगा जहां रोड के एक तरफ आपको प्राची इमारते मिल जाएंगे तो वहीं दूसरी तरफ मौडन बिल्डिंग्स खड़ी नजर आएंगे यहां के लोग जितने जिन्दा दिल है उतने ही आत्मी अभी जितने अनुसाशत है उतने ही समय के पावंद भी फ्रेंस यहां विक्टोरियन एरा की आर्किटिक्चर और ब्यूटिफुल बिल्डिंग्स आपको हर जगा देखने को मिल जाएगा इस शहर के हर पूणी में खुबसूर्ती जैसे बिखरी पड़ी हो चाहे वो यहां के बिल्डिंग्स हो चाहे वो यहां के नदिया हो या फिर चाहे वो यहां के लोग हो यहाँ के लोग छुट्टियों की दिन यहाँ अपनी फैमिली के साथ अपने बच्चों के साथ आपर फाफी सारा समय यहाँ पर बिदाते हैं यहाँ के लोग अपनी लाइफ स्टाइल पर बहुत ध्यान देते हैं कैसे कपड़े पहनना है कैसे सजना है और सवरना है इन सारे चीजों पर इनका खासा ध्यान रहता है अपने कपड़ों जूतों और महंगे परसों पर यह काफी सारा पैसा घर्च करते हैं 19 वी शतापती से ही यह शहर अपने बंदर गाहों के लिए खासा मशुहूर है आपको बता दू कि विश्व प्रसिद्ध या विश्व प्रक्याद टाइटैनिक जहाज का जो निर्मान हुआ था वो इसी शहर में हुआ था इसलिए यह शहर विश्व में काफी प्रसिद्ध है इस शहर में तीन दश्वों तक चली सत्ता की लड़ाई को कलाकारों ने अपने कला के माध्यम से शहर के कोने कोने में दर्शाया है इन कलाकृतियों को मियूरल्स कहते हैं और यह मियूरल्स बेलफास्ट के देवारों पे और शहर के कौनी-कौनी हर जग़ा आपको मिल जाएगा। बेलफास्ट की आज की कहानी मेरी जुबानी यहीं तक। बेलफास्ट के नेक्स्ट पार्ट के लिए इंतिजार करें वीडियोस को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं ऐसे वीडियोस और भी बना सकूँ कमेंट सेक्शन में अपने फेवर शहर का नाम जरूर बताए ताकि मैं उस पे भी एक वीडियो जरूर बनाओ तब तक के लिए बाई बाई वीडियो देखने के लिए धन्यवाद